नमस्कार, स्वागत है आपका next9sports में। मैं हूं आपके साथ आपका होस्ट ऋतिक। आखिरी वनडे इस साल का इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज 22 दिसंबर दिन रविवार खेलेगा भारत बनाम वेस्ट इंडीज। लेकिन यह मैच अभी बराबरी पर है, एक एक, यानी कि सीरीज अभी बराबरी पर है। जीतेगा कौन, जीत किसके पाले में जाएगा, भारत या वेस्ट इंडीज, किसी को नहीं पता। लेकिन वो कहते हैं कि टॉस बॉस होता है, तो जो टॉस जीतेगा वो बॉस बनेगा। लेकिन अब इस बात को भी काटते हैं हमारे भारतीय टीम के कप्तान विराट कोहली। वो कहते हैं कि यार हम चेज मास्टर हैं, हम चेज करते हैं रादर देन कि हम किसी को टारगेट दे। लेकिन हमें पता नहीं था कि इंडिया इतना बड़ा टारगेट भी देता है। सेकंड ओडीआई याद होगा, 387 का टारगेट दिया था हमने वेस्ट इंडीज को। और इस पर आज बात करेंगे हमारे साथ हमारे सहयोगी पत्रकार अमन जी। सर, विराट साहब कहते हैं कि हम चेज मास्टर हैं, आप हमें रन दे दो, टारगेट दे दो, हम चेज कर लेंगे।
जी।
लेकिन हमें पता नहीं था कि हम, हम खुद टारगेट सेट कर देंगे।
जी।
हमने 387 का टारगेट सेट कर दिया। यहां वेस्ट इंडीज की हालत खराब हो गई, हालत खस्ता हो गई उस टारगेट को पूरा करने में। तो कहीं ना कहीं आपको लगता है कि कल टॉस किसके पाले में जाएगा, भारत जीतेगा या फिर, अ, वेस्ट इंडीज? और अगर भारत टॉस जीतता है तो उसे पहले बल्लेबाजी करनी चाहिए या गेंदबाजी?
देखिए, बिल्कुल दोनों ही मैचों की तस्वीर बड़ी साफ रही है। अगर दोनों मैचों को देखा जाए तो पहले मुकाबले में जहां team india ने दो सौ सतासी किए और team india को हार का मुंह देखना पड़ा, क्योंकि होप और हेटमायर ने दोनों ने शतक मारकर जी।
बिल्कुल। और अब देखिए दो सौ सतासी पहला तो सीधा अगले वाले में 100 रन का इजाफा, तीन सौ सतासी।
हाँ, ये यही बात है यही बात है कि जिस तरह से आपने स्कोर दिया था 300 के कम स्कोर था और उसको आराम से जो वेस्ट इंडीज़ के बल्लेबाज थे उन्होंने चेस कर लिया और आराम से उस चुनौती को स्वीकार कर लिया। तो बिल्कुल कहने का मतलब ये है कि अगर टॉस जीत कर पहले बैटिंग भी आप करते हो तो कम से कम आपको ऐसा स्कोर रखना पड़ेगा जो आपके लिए बिल्कुल सुरक्षित हो। यानी कि आपने जिस तरह से कहा कि दूसरे मुकाबले में दो तीन सौ सतासी रन का भारी भरकम स्कोर वेस्ट इंडीज़ के सामने था, मेहमान टीम के सामने था और वो ये स्कोर देखकर शायद कहीं से घबरा भी गए थे, क्योंकि जिस तरह की शुरुआत होनी चाहिए तेज़ तरार वैसी शुरुआत उन्होंने नहीं की।
बिल्कुल।
बड़ा संभल कर खेलते हुए नजर आए दोनों ही बल्लेबाज और आखिरकार जब आउट होने का सिलसिला शुरू हुआ तो वो बहुत दूर रह गए, एक सौ सात रन से वो ये वाला मुकाबला हार गए।
हम्म।
तो ये दबाव बन जाता जब आप ज़्यादा स्कोर बनाते हो।
जी हाँ।
और सबसे बड़ी बात की आपने टॉस के बॉस की बात की और मुझे लगता है कि जिस तरह अगर विराट कोहली का टॉस जीतते हैं तो जाहिर बात है कि शायद वो बैटिंग करना चाहेंगे, क्योंकि दोनों मुकाबलों को अगर देखा जाए तो भले ही दोनों मुकाबलों में team india ने पहले बैटिंग की है, लेकिन अगर दूसरे जी।
हम्म। यानी कि, यानी कि कहीं ना कहीं कि जो, अ, सेकंड ओडीआई हुआ है, जहां तक हमने देखा है, क्योंकि विराट को छोड़कर सबने रन मारा है, ठीक है।
जी। बिल्कुल, तो मुझे जी जी जाहिर सी बात है।
वन फिफ-, वन फिफ्टी नाइन रोहित ने, के एल राहुल ने वन जीरो टू, फिफ्टी थ्री आपने श्रेयस अय्यर के हो गए, थर्टी नाइन आपके इसके हो गए ऋषभ पंत के।
जी। जी।
तो कहीं ना कहीं विराट को ऐसा भी लगता है कि सिर्फ चेज नहीं, हम भैया टारगेट भी दे सकते हैं अब।
हाँ, बिल्कुल दे सकते हैं। और देखिए ये तो स्पष्ट करता है दूसरा जो मुकाबला था तीन सौ सतासी रन आपने उनको कहीं ना कहीं टारगेट दिया, वो बहुत भारी भरकम टारगेट था जिसको देखकर कहीं ना कहीं दबाव में वेस्ट इंडीज़ शुरू से थी और हेटमायर आउट हो गए और कोई भी बल्लेबाज ऐसा नहीं था जो बहुत ज़्यादा होप ने भले ही थोड़ा बहुत संघर्ष जरूर किया, पूरन थोड़ा बहुत संघर्ष किया, लेकिन वो पारी ऐसी नहीं थी जो आपको मैच जिता सकती हों।
जी हाँ। शे होप।
तो क्या इस बार जो विराट कोहली एक बार फिर जो लक्ष्य को देते हुए नजर आएंगे या लक्ष्य का पीछा करते हुए नजर आएंगे। क्योंकि मैं अगर इसमें जोड़ना चाहूँ अपनी बात तो मुझे लगता है कि विराट कोहली जब भी लक्ष्य का पीछा करते हैं ज़्यादा आक्रामक और ज़्यादा बेहतर नजर आते हैं।
जी हाँ। बिल्कुल, ये दिखता है।
और ये बात वो खुद भी कहते हैं वो कि जब जब लक्ष्य का पीछा हम करते हुए नजर आए हैं तो विराट कोहली का दम ज़्यादा दिखाई देता है।
हम्म।
तो दोनों मुकाबलों की अगर बात करें तो दोनों मुकाबलों में team india ने पहले बैटिंग की और विराट कोहली दो जो है रन नहीं बना पाए। तो क्या तीसरे मुकाबले में team india पीछा करेगी लक्ष्य का, ये देखने वाली बात होगी। और क्या इसमें विराट कोहली बहुत ही बेहतर प्रदर्शन करते हुए नजर आएंगे, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन हाँ, सबसे ज़रूरी है कि टॉस किसके हक में आता है और टॉस जीतकर अगर मान लीजिए विराट कोहली टॉस जीते तो वो बैटिंग करते हैं, बॉलिंग करते हैं, क्योंकि मैं फिर कहूँगा कि उनको हमेशा लक्ष्य का पीछा करने में बड़ा मज़ा आता है। वो हमेशा ही सेकेंड इनिंग के जो कहा जाता है बादशाह बल्लेबाज हैं। तो क्या वो अपनी फॉर्म को या यूँ कहें कि एक बार फिर बड़े स्कोर को पाने के लिए वो सेकेंड इनिंग का सहारा लेंगे, यानी कि लक्ष्य का पीछा करना चाहेंगे, या फिर वो जिस तरह से दूसरा मुकाबले में दो तीन सौ सतासी रनों का भारी भरकम स्कोर स्कोर पहले बैटिंग करते हुए बनाया है, उसकी तरफ जाना चाहेंगे। हालांकि दोनों ही मैचों में विराट कोहली का बल्ला नहीं चला, ये बड़ी बात है। लेकिन क्या जो मैं फिर कह रहा हूं कि दूसरी पारी में जी
हम्म। लेकिन कहीं ना कहीं अगर उनका बल्ला चलना है तो कहीं ना कहीं हमें टारगेट भी सेट कर सकते हैं। हो सकता है हमने हम पहले टॉस जीतकर बल्लेबाजी भी करें।
जी बिल्कुल, वही मैं कह रहा हूँ कि दोनों ही चीज़ हमारे सामने रखी हैं। लेकिन अगर हम देखें पिछले मुकाबले की बात करें तो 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 पहले बैटिंग team india ने की और तीन सौ सतासी रन उन्होंने जड़ दिए। तो क्या इस बार एक बार फिर उसी रीत पर विराट कोहली की ब्रिगेड चलेगी या विराट कोहली इस बार कुछ नया करने की फिराक में? क्योंकि मैं फिर कह रहा हूँ कि उनका बल्ला सेकेंड इनिंग में बहुत ही धुआंधार बोलता है, जबरदस्त बोलता है। और सबसे मजेदार बात यह है कि जब जब उनका बल्ला बोला है team india ने जीत दर्ज की है।
हम्म। जी, बहुत बहुत शुक्रिया सर हमारे साथ बात करने के लिए इस पर। तो चलिए मैं आपको बता दूं कि आखिरी ओडीआई, आखिरी वनडे सीरीज खेलेगा भारत बनाम कैरेबियाई टीम वेस्ट इंडीज की कटक के बाराबती स्टेडियम में, वो भी 22 दिसंबर को दिन रविवार। याद रखिए इस रविवार को खुशनुमा बेहतरीन देश के लिए सौगात देगा भारत का टीम, क्योंकि दो मैचेस में एक मैच हम जीते हैं, सेकंड ओडीआई हम जीत चुके हैं विशाखापट्टनम में और पहला मैच हम हार गए थे। कहीं ना कहीं हमारी फील्डिंग भी गलती थी, कहीं ना कहीं बॉलिंग में हमने खराब प्रदर्शन किया, बहुत सारी बातें हुई। लेकिन अब तीसरा जो ओडीआई होगा वहां बहुत बड़ा न्याय और बहुत बड़ा निर्णायक मैच होगा कटक के बाराबती स्टेडियम में, क्योंकि ये डिसाइड कर देगा साल का आखिरी बादशाह कौन। तो फिलहाल दीजिए इजाजत और देखते रहिए next9sports।